मैं आपको अच्छी लगती हूँ।
बहुत अच्छी लगती है।
Thank you very much.
वो अदाकारा जिसने वैम्प के किरदार से फिल्मी पर्दे पर जान फूंक दिया।
और मेरे बदले की आग जरा ठंडी।
वो अभिनेत्री जिसको देखते ही महिलाएं अपने पति को छुपा लेती थीं।
रणबीर, मेरा नाम भी माया है।
मीना कुमारी ने इनकी किस खूबी को देखकर कहा कि तुम तो डायन के रोल में धमाल कर दोगी।
दूल्हे को बोतल में उतारने के लिए।
अनपढ़ इस heroine ने कैसे सिनेमा जगत में भूचाल ला दिया।
जी मेरा नाम माया है। हाँ, हाँ।
माया, माया जी आप, मैं, मेरा ख्याल है आप इधर बैठिए।
क्यों यह अभिनेत्री कभी मां नहीं बन पाई?
अब आप खुद ही सोचिए, ऐसी हालत में हम लोग यहाँ चैन से कैसे रह सकते हैं?
और जया बच्चन को लेकर क्या विवादित कहा इस अभिनेत्री ने?
करोड़पति, मुझे करना क्या होगा?
तो चलिए शुरू करते हैं बेहतरीन अदाकारा Bindu के फिल्मी किस्से adesh singh rathour के साथ।
जी मैं आपकी बहुत बड़ी फैन हूँ।
ओह, थैंक यू।
इंडस्ट्री में ऐसी कई एक्ट्रेस रही हैं जो मुख्य नायिका के तौर पर तो खुद को स्थापित नहीं कर सकी, लेकिन उनके टैलेंट ने उन्हें एक ऐसा मुकाम जरूर दिलाया जिससे वो किसी लीड एक्ट्रेस से कम भी नहीं रहीं। उन्हीं में से एक अभिनेत्री हैं Bindu, जिन्होंने अब तक सैकड़ों फिल्मों में काम किया। इन्हें काम का कितना अनुभव है यह इस बात से ही पता चल जाता है कि इन्होंने 11 साल की उम्र में ही मॉडलिंग शुरू कर दी थी। दरअसल Bindu की फिजिक ऐसी थी कि वो भले ही 11 साल की थी, लेकिन वो लगती थी 16 साल की, इसलिए उन्हें काफी जल्दी ही मॉडलिंग का ऑफर मिल गया था। वहीं वो एक्ट्रेस भी मजबूरियों के चलते बनी। दरअसल उनके पिता ने बहुत जल्दी दुनिया को अलविदा कह दिया जब Bindu काफी छोटी थी, लेकिन वो घर में सबसे बड़ी थी, लिहाजा उन पर ही सारी जिम्मेदारियां आ टिकी। ऐसे में जब उन्हें मॉडलिंग करने का मौका मिला तो उन्होंने वो मौका छोड़ा नहीं, बल्कि उसे अपना लिया। धीरे-धीरे वो मॉडलिंग से फिल्मों में आ गई।
तुम कहीं झूठ तो नहीं बोल रहे हो?
नहीं तो।
अगर बाबा ऐसा करते तो मुझे इस दुनिया से और लेना ही क्या है।
वहीं Bindu के जीवन में हर चीज बहुत जल्दी हुई। जहां करियर की शुरुआत जल्दी हुई तो वहीं उनकी शादी भी 16 साल की उम्र में ही हो गई थी। उस वक्त Bindu स्कूल में ही थी, तभी वो बिजनेसमैन चंपक जावेरी से मिली। दोनों के मुलाकात के बाद चंपक उन्हें पसंद करने लगे थे, लेकिन Bindu हर बार उन्हें लटकाती रही। आखिरकार उनके दिल में भी चंपक ने जगह बनाई और दोनों ने परिवार के खिलाफ जाकर शादी का फैसला कर लिया। वहीं उनका असल करियर भी शादी के बाद ही शुरू हुआ था। उन्हें दमदार फिल्मों के रोल ऑफर हुए और वो देखते ही देखते स्टारडम की सीढ़ियां चढ़ गईं। ये बात बेहद कम लोग ही जानते हैं कि Bindu ने कम उम्र में ही शादी कर ली थी। वो उस वक्त महज 16 साल की थी। 16 साल की उम्र में उन्हें अपने पड़ोस में रहने वाले चंपकलाल जावेरी से प्यार हो गया था। 2 साल तक डेटिंग के बाद दोनों ने शादी कर ली थी, यानी कि तकरीबन 18 साल की उम्र में।
मैं कुछ सुनना नहीं चाहती।
उन्होंने इंडस्ट्री में किसी को भी इस बारे में नहीं बताया। इसकी वजह थी कि उन्हें यह ज़रूरी ही नहीं लगा कि अपनी शादी के बाद किसी को बतानी चाहिए। वह जैसे पहले काम कर रही थी, शादी के बाद भी वैसे ही काम करती रही। साथ ही बिंदु ने यह भी बताया कि उस दौरान उनके पति का उन्हें फुल सपोर्ट मिला। वो जानते थे कि एक्टिंग उनका शौक है, लिहाजा फाइनेंशियली स्ट्रांग होने के बावजूद उन्हें एक्टिंग करने से कभी रोका नहीं। साथ ही उन्होंने बताया कि वो फिल्मी पार्टियों में भी पति के साथ ही जाती थी और कभी देर तक नहीं रुकती थी। उस वक्त कई फिल्मों में बिंदु ने बोल्ड किरदार निभाए, लेकिन उनके मुताबिक उनके पति ने कभी इसे लेकर कोई सवाल नहीं किया। इसकी वजह थी उनके प्रति बिंदु का प्यार। बिंदु ने चार दशकों के करियर में 150 के करीब फिल्मों में काम किया और अपनी अलग पहचान बनाई।
माया से पूछ तो सही कि वो तेरी कितनी आशिक है।
बिंदु ने हिंदी सिनेमा के कई सुपरहिट फिल्मों में काम किया। एक्ट्रेस ने ज्यादातर फिल्मों में वैम्प का रोल निभाया है। इस छवि ने एक्ट्रेस की पर्सनल लाइफ पर काफी असर डाला है। दरअसल पर्दे पर वैम्प का रोल निभाने पर एक्ट्रेस को रियल लाइफ में गालियों का सामना करना पड़ता था। इतना ही नहीं, नौबत यहां तक आ गई थी कि उन्हें देखकर औरतें अपने पतियों को भी छुपा लिया करती थी। इस बात का खुलासा खुद एक्ट्रेस ने टाइम्स ऑफ इंडिया को दिए एक इंटरव्यू में किया था। उन्होंने बताया था कि एक बार मैं और राखी एक दूसरे को गले लगा रहे थे तो मैंने लोगों को ये कहते हुए सुना कि राखी बिंदु को गले क्यों लगा रही है। उन्होंने आगे कहा, लोगों को लगता था कि जैसे मैं पर्दे पर हूं वैसे ही रियल लाइफ में भी हूं, इसलिए वो मुझे गालियां देते थे और जब मेरे मेल फैंस मुझसे मिलते थे तो उनकी पत्नियां उन्हें मुझसे दूर कर लेती थी। बिंदु ने जब एक्टिंग की दुनिया में कदम रखा था तब मीना कुमारी बिग स्क्रीन पर राज कर रही थी। लोग उन्हें ट्रेजेडी क्वीन कहकर पुकारते थे। रियल लाइफ में भी मीना कुमारी की जिंदगी काफ़ी ट्रेजेडिक थी। उस समय बिंदु और मीना कुमारी की काफ़ी अच्छी दोस्ती हो गई थी। बिंदु हमेशा ये सोचा करती थी कि अगर वो वैम्प ना होकर लीड रोल प्ले करती तो क्या हो। ऐसे में उनके खास दोस्त और ट्रेजेडी क्वीन मीना कुमारी ने उन्हें एक महत्वपूर्ण सलाह दी। मीना कुमारी का मानना था कि बिंदु को लीड रोल के पीछे नहीं भागना चाहिए। मीना कुमारी ने बिंदु को समझाया कि अगर वो लीड रोल करने की इच्छा रखेंगी तो इससे उनका नेगेटिव शेड पूरा फोकस नहीं हो पाएगा, जिसका प्रभाव कहीं ना कहीं स्क्रीन पर उनकी एक्टिंग में नजर आएगा। उन्हें लीड रोल प्ले करने से ज्यादा एक परफॉर्मर के रूप में अपने रोल में ही सारा फोकस करना चाहिए। मीना कुमारी ने बिंदु से कहा था कि अगर वो हीरोइन बनने के बारे में सोचेंगी तो इससे वो उसे भी गवा देंगी जो उन्हें अभी मिल रहा है।
Oh darling, you're great, darling, you're great.
सत्तर और अस्सी के दशक की मशहूर अभिनेत्री बिंदु को सभी जानने लगे थे। बिंदु ने उस दशक के फिल्मों में विलन का किरदार बखूबी निभाया था। हिंदी फिल्मों में उन्होंने उन्नीस सौ बासठ में कदम रखा था। उन्होंने कई फिल्मों में भी काम किया।
अब बिंदु ने खुलासा किया है कि करियर की शुरुआत में उनको अवार्ड्स नहीं दिए गए, क्योंकि तब वो इंडस्ट्री में नई थी। बिंदु के मुताबिक वो Filmfare Award के लिए नौ बार नॉमिनेट हुई, पर एक भी बार जीती नहीं। बिंदु ने यह भी बताया कि उन्हें फिल्म Do Raaste के लिए अवार्ड नहीं दिया गया, क्योंकि वो न्यू कमर थी, जबकि जया बच्चन को गुड्डी के लिए अवार्ड मिला। वो कई बार Filmfare के लिए नॉमिनेट हुई, लेकिन एक बार भी अवार्ड नहीं जीत पाई, जबकि जया बच्चन को गुड्डी के लिए अवार्ड मिला था। बिंदु ने आगे इस बात का भी खुलासा किया कि ये सब अंदर की बातें हैं। मुझे पता भी चला था कि सबसे ज़्यादा वोट मिलने के बावजूद मुझे अवार्ड नहीं दिया गया। ऐसा एक बार नहीं बल्कि तीन से चार बार हुआ और ऐसा हमेशा Filmfare में हुआ है। बिंदु ने बताया कि मुझे Do Raaste के लिए नॉमिनेशन मिला था। बिंदु कहती हैं कि जूरी मेंबर्स ने उनसे कहा कि हम आपको पहली फिल्म के लिए अवार्ड कैसे दे सकते हैं, लेकिन बाद में उन्होंने जया बच्चन को गुड्डी के लिए एक अवार्ड दिया, जबकि वो उनकी भी पहली फिल्म थी, क्योंकि वो heroine थी। उन्होंने मुझे अवार्ड नहीं दिया, मुझे वोट मिले, लेकिन फिर भी मुझे अवार्ड नहीं दिया गया। मुझे Dastaan के लिए भी नॉमिनेट किया गया, नॉमिनेशंस भी मिले, लेकिन इस बार भी अवार्ड नहीं मिला। उन्होंने कहा कि उस वक्त मुझे बहुत तकलीफ हुई, क्योंकि जब आप काम में नए-नए होते हैं और आपको अवार्ड मिलता है तो उससे आत्मविश्वास बढ़ता है, तब एक उत्साह और खुशी ही अलग होती है, ये आपको प्रेरणा देता है। बिंदु ने आगे कहा कि नए कलाकारों का आत्मविश्वास बढ़ाने के लिए उनको पुरस्कार जरूर दिया जाना चाहिए। ई टाइम्स ने जब बिंदु से पूछा कि क्या उन्होंने जिंदगी में किसी चीज़ का पछतावा किया है, तो एक्ट्रेस ने कहा, मातृत्व का सुख मेरी किस्मत में नहीं था, मैं मां नहीं बन सकी। उन्नीस सौ सतहत्तर में प्रेग्नेंट थी, मैंने शूटिंग भी रोक दी थी, लेकिन कुछ कॉम्प्लिकेशंस हो गए। प्रेगनेंसी के छह महीने पूरे होने पर मैंने बच्चा खो दिया। उससे अगले दिन ही मेरी गोद भराई होनी थी। बहुत दुख वाला क्षण था। सुनील साहब और नरगिस जी मुझे हिम्मत देने मेरे घर आए थे। शर्मिला टैगोर ने मुझे बहुत ही प्यारा लेटर भी लिखा था। मैं उन बातों और पलों को नहीं भूल सकती। बिंदु ने आगे बताया कि बच्चे के लिए उन्होंने फिर टेस्ट ट्यूब बेबी का भी सहारा लिया। उन्होंने विदेश जाकर भी ट्रीटमेंट करवाया, लेकिन फायदा नहीं हुआ। बिंदु बोली, बाद में हमने टेस्ट ट्यूब बेबी के लिए ट्राई किया। मैं लंदन गई और वहां डॉक्टर से इलाज करवाया, लेकिन कोई बात नहीं बनी। मैं वहां डेढ़ महीने तक रही, तीन महीने इस इंटरवल के हिसाब से रही, लेकिन मुझसे कहा गया कि मुझे वहां एक साल रहना होगा और वो मेरे लिए संभव नहीं था।
मैं इसे हासिल करके ही रहूँगी, चाहे कुछ भी करना पड़े।
दोस्तों, आपको हमारी ये कहानी कैसे लगी? आप किस अभिनेता के बारे में जानना चाहते हैं, comment करके हमें ज़रूर बताइए। और साथ ही साथ अगर आप नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए जिससे कि ऐसे ही वीडियो आप तक आसानी से और जल्द पहुंच सके। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। नमस्कार।